दोस्तों सलाम नमस्कर स्रेकाल अलेगों फिर से अब गास्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल में देखे इंसानों की खुबसूरती के बारे में तो आपको पता है लेकिन आपको क्या ये जानकारी है इसी दुनिया में हमारे बीच में ही एक से बढ़ कर एक सुन्दर पक्षी रहते हैं जि हाँ ऐसे पक्षी जिन को देखने के बाद आपको सच में लगेगा ऐसी खुबसूरती तो भाई आपने आज तक देखी ही नहीं है तो ही दोस्तों कुछ ऐसे भी हैं जिनको देखकर आपके पसीने छूट चाएंगे इस वीडियो को आप एंट तक देखे क्योंकि लास्ट में आपको ऐसे पक्षी देखने को मिलेंगे जिनको देखने के बाद आपके पैरो तले जमीन खिसक चाएगी अब ही दी कि हमने एक न्यू चैनल बनाया है जिसका नाम है फैक्ट बासा प्लीज उसको भी सब्सक्राइब कीजे उसको जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा जितना प्यार यहां देते हैं प्लीज वहां भी दीचे दोसरे बात तो आप भी जानते हैं कि हमाले परवत पर एक से बढ़कर एक रहसे छिपे हुए हैं लेकिन आज हम उनमें से ही एक रहसे से परदा उठाने का काम करेंगे हम आपको दिखाने वाले एक ऐसी चीज जिसको देखने के बाद आप चौक जाएंगे आप ये देखें इस खुबसूरत जीव को इसको कहते हैं क्लावट एंटिलो नेपाल के हमाले परवत पर ये खुबसूरत जीव रहता है कहते हैं कि ये दुनिया का सबसे खुबसूरत जीव है वाकई में दोस्तों नीचर ने इनको बहुत खुबसूरत पनाया है कहा जाता है कि ये बहुत ही rarely ही दिखते हैं लेकिन दोस्ते एक बात तो ताय है इनकी खुबसूरती को देख कर कोई भी कहेगा कि वाकई में इनके जैसा आज तक नहीं देखा white और blue color के combination के साथ इनकी पीट पर आपको पत्थर की तरह कुछ चीजे भी नज़रा रही होंगी वही से कहते हैं प्रकृती की सुन्दरता I'm sure बहुत सरह लोगों ने इस जीव के बारे में कभी सुना भी नहीं होगा लेकिन आप भी देख लीजे इनको इनको देखने के बाद भाई किसी का भी मोड बतल चाहे यह amazing है दोसो जैसन का नाम है ना वैसे इनका काम भी है यह वाकई में अपनी खुबसूरती से किसी को भी kill कर सकते हैं आपको बता दू इन्हें आप हमारे साथ दिजिटल प्लैटफॉर्म पर ही देख लीजे क्योंकि ए पक्षी दुनिया के सबसे महगी बर्ट्स में से एक है इसकी कीमत आप जानते हैं करीब करीब 4,00,00, रुपए है साथ यह पक्षी कैरीवें कंट्री में ही देखे जाते हैं आपको बता दो इस पक्षी को खरीदने से पहले पुलिस से भी परमिशन लेनी होती है क्योंकि इनको कोई भी अपने घर लाकी योही पाल नहीं सकता एक तो आप इनके खुबसूरती देख सकते हैं और दूसी बात जो इस पक्षी को सबसे अलग बनाती है वो ये है कि आप इनके सामने किसी की भी आवाज में बोलीजे ये आपकी नकल उतार देते हैं ये है भई इस पक्षी की खासियत आपने गौर क्या होगा इस पक्षी का शरीर बहुत कलरफूल है ऐसे में दोसन का निकनेम भी है रेन्बो बिर्ट टुकैन ये हाँ इनकी बोड़ी बिल्कुल रेन्बो की तरह लगती है बिल्कुल कलरफूल ये पक्षी 20 सेंटीमीटर्स लंबे होते हैं तो वहीं 4 किलो वजन वाले होते हैं ये रात को भी अपने खाने की तलाश में निकलते हैं साथ ही आपको जानकारी के लिए बता दू ये पक्षी बारिश होते ही अपनी बोड़ी का कलर भी चेंज कर लेते हैं कमाल की बात है भई क्या आपने इससे पहले इतने खुबसूरत को इपक्षी देखे थे वाकई में ये पक्षी किसी का भी दिल चीत ले दोस्व आप बने रही है हमारे साथ इस वीडियो में एंड तक क्योंकि आगे बहुत कुछ खास है आपके लिए दोस्व आप इस पक्षी को देख लीजे क्या कहेंगे आप इस बर्ट को देखकर है ना ये बहुत ज़्यदा खुबसूरत आपको बता दो ये बर्ट सिर्फ नीजलैंड में ही पाय जाती है जी हां ये दुनिया में आप सिर्फ और सिर्फ 125 की संख्या में बची हुई है इनकी बारे में कहा जाता है कि ये बहुत ही तेज पक्षी होते हैं और एक बार पक्षी नीजलैंड में इने विलुप्थ होने से बचाने के लिए बहुत काम लिक्किया जा रहा है लेकिन एक बात तो तैय है पक्षी वाकई में बड़े खुबसूरत है इसमें कोई शकी नहीं है दोस्तों जब भी बात गिद किया आती है तो वही सब डर चाते है सब के मन में वही बात बार बार आती है एक ऐसे पक्षी जो किसी के मरने का इंतजार करते है ताकि जानवर मरे और ये अपना पेट भर लें लेकिन दोस्तों अब जो हाँ आपको किंग वल्चर दिखाने जा रहे है न और पक्षियों से आपको मिलवाने वालों अब या मुझे बताइए कहां से हमारी वीडियो देख रहे हैं किस गाहों से किस शहर से लिखे कॉमेंट सेक्षिन में नाम और जानिए एक और पक्षी से नमबर फाइव ट्रागो पैन दोस्तों ये पक्षियों आपको देखने को मिल जाते हैं हिमालाय के एरिया में वाकरी में इनको देखकर कोई कहीं नहीं सकता इनकी खुबसूरती किसी से भी कम है जी हाँ अब देखे इनकी ब्राउन कलर की बॉड़ी को लेकिन उपर का हिस्सा इस बर्ड का औरेंज कलर का है साथी गला ब्ल्यू कलर का दोस्तों क्या इससे ज़्यादा कोई कलोफुल बर्ड हो सकती है आप ये देखिए मेर ट्रागो पैन भी किसी से कम सुन्दर नहीं होते हैं इनकी बॉड़ी पर भी छोटे-छोटे से स्पोर्ट होते हैं लेकिन दोस्तों इस सभी स्पोर्ट इनकी खुबसूरती को और बढ़ाते हैं कमाल की सुन्दरता है इस पक्षी की एक बात और जो इनके बारे में कही जाती है वो बात यह है कि ये बहुत ही शर्मीले किस्म के पक्षी होते हैं जी हाँ इनको देखकर भई किसी का भी दिल कहें वाह मज़ा आ गया दोस्तों सबसे पहले आप इस बड़ को देखें ये बहुत ही खुबसूरत लगते हैं आपको देख करी नहीं लगता कि इन बड़ के पास स्पेशल गुबारा हैं जी हाँ आपको बता दूए जो लाल रंका आप गुबारा देख रहे ना ये बहुत ही अलग चीज़ हैं ये कैसे यहाँ पर ये सारे के सारे frigate bird एक साथ अपना लाल रंग का गुबारा फुला कर बैठे हूँ है। आप जानते हैं क्यूँ दोस्तों ऐसा इसली क्योंकि ये frigate birds अपने females को attract करते हैं इन लाल गुबारों से चीहां इस दिन में कम से कम 2-3 घंटे तक इसी तरह बैठे रहते हैं थाकि कोई female भई इसे attract हो जाए और ये अपना घर पसा लें। वही कहा जाता है कि एक ऐसे पक्षी है जो दूसरे पक्षी हो खाना चीन कर खाने के लिए जाने चाहते हैं। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी बात ये है कि शिकार करने के मामले में ये पक्षी किसी से कम नहीं है। आप ये देखे ना कैसे पक्षी मश्टियों को पकड़ रहे हैं फो भी समंदर से। वही जो भी कहिए जब ये अपने लाल रंग का गुबारा फुलाते हैं ना तो ये बड़े ही कमाल के लगते हैं। आपको ये कैसे लगे हमें फटा-फट कॉमेंट करके बताइए। साथी दोस्तों मैं आपको पक्षी दिखाऊंगा ना उसे देखने के बाद भाई आपके रोंग्टे खड़े हो जाएंगे तो कहीं मज जाएए। अब मिली अगले पक्षी से। दिखे वुड़डग पक्षी बदग प्रजाती का होता है। ये दिखने में बहुत ही खुबसूरत और लाजवाब लगते हैं। लेकिन दोस्तों आप खुदी देखिए ये कितने खुबसूरत होते हैं। इनके बारे में ऐसा कहा जाता है कि ये बड़े ही चालाक किस्म के होते हैं। अगर ये किसी शिकार पर नज़र जमा लेना तो उसको शिकार करके ही मानते हैं। ऐसे आपको बता दू। चाइना देश हैं बतक का इस्तमाल पुलिस वाले क्रिमिनल्स को पकड़ने के लिए करते हैं। क्या आपको मालूम थी ये बात? नहीं न? ऐसी बहुत सरी बात आपको बताओंगा। अब मिलिए एक और पक्षी से। दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ सदा बहार पक्षी यानि की मोर को जी या हमार देश की नेशनल वर्ट। देखे ये बात तो सभी को बताओंगी जब बारिश होती है तो मोर अपने पंको को खोल कर नाशते हैं। दोस्तों लेकिन शाहिदी किसी ने इनकी खुबसूरती देखी होगी आप ये देखे कैसे मोर बारिश में नाशते हैं। आपको यकीन नहीं होगा लेकिन दोस्तों इंबात बिल्कुल सच है कि मोर दुनिया के सबसे खुबसूरत पक्षों के सूची में 2018 में सर्वे में आप जानते हैं सेकेंड नमबर पर थे आप देखें इनकी खुबसूरती वैसे भी इनके बारे में कहा जाता है कि अगर मूर में होना तो एक गजब के खुबसूरत लगते हैं। क्या आपने कभी मोर को नाशते हुए देखा है अगर नहीं तो भई कोशिश कीजिए इनने नाशते हुए देखने की यकीन मानी आपका दिल गार्डन-गार्डन हो जाएगा नम्मो नाइन फ्लैमिंगो दोस्तो औरेंज कलर को देखकर पई दिखे कोई भी खुश हुज ज दिखते हैं इनकी लंबाई 4-5 फिट होती है और वेट होता है करीब करीब 3.6 केजी ये पक्षी दुनिया के कई देशों में पाय जाते है नारंगी और सिफेद रंका ये पक्षी दिखने में बेहद ही आकरशित होता है और सुन्दर भी फ्लैमिंगों को समुद्री इलाके बेहत पसंद होते हैं और इसी वज़े से जयातर समुद्री इस्थान के पास पाया चाता है अपनी लंबी चोंच से मशली और समुद्री कीडों को पकड़ कर ये उनका सेवन करता है साथी दोस्तों आपको बता दूँ शिकार की तलाश करने में ये पक्षी बड़े माहिर ह ये अगर एक बार अपना निशाना साथ लेना तो छोड़ते नहीं है दोस्तों दुनिया के सबसे खुबसूरत पक्षियों की सूची में गोल्डन फिज़न पहले नमर पे हैं इसकी खुबसूरती और रंग भी रंगी छवी ही इसे पहले स्थान के योगे बनाती है सुनहर कर लगी जाता है कि कुछ हलाग है इनको पकरना और बेशना मना है कहा जाते कि कई लोग इस पक्षी को काले बाजार हैं बेशते हैं और इनकी बोली लाखों में लगती है लेकिन दोस्तों वाकई में इनकी सुन्दरता को देख कर कोई भी मंत्र मुग्द हो जाए क्या आप स्कारलेट के कई लोग अपने घर में भी पालते हैं स्कारलेट के लंबा ये आप जानते हैं 80 से 90 संटिमीटर्स तक होती है और इनका वज़न देर किलोग्राम से 2 किलोग्राम तक होता है स्कारBeat के रोडने की किशमता भी कमाल होती है और ये अपने पंखों को लगतार ते नहीं पड़ती है। साथ ही आपको जान का हैरानी होगी ये पक्षी किसी की भी नकल उतार सकते हैं। अब जानते हैं इनको beauty with brain भी कहा जाता है। ये बड़े कमाल के हैं। खुबसूरत तो है ही साथ इन में अकल की भी कोई कमी नहीं है। इनको देखकर तो वही किसी का विद बड़े जानवरों को भी अपने चंगुल में फसा लेते थे। जहाँ आप जो तस्वीर देख रहे हैं ना। इसमें एक पक्षी इंसान को अपना शिकार बनाने की कोशिश कर रहा है। आप क्या लगता है? क्या है फोटो रियल है? या फिर फोटो शॉप किया गया है? कॉ हमारी आने वाली वीडियोस मिलती रहें। मैं विलूंगा आप से क्ली वीडियो में। तिल दैन बाबाई टेक केर!